हापुड़ पुलिस को एक सूचना प्राप्त हुई थी, जिसमें बताया गया था कि कई लोगों को हापुड़ और अन्य जनपदों में तैनात उच्च अधिकारियों के फ़ोटो दिखा करके उनसे पैसे की डिमांड की जाती थी और ये बोला जाता कि मैं फ़ला फ़ला अधिकारी बोल रहा हूँ, मेरे को कुछ इमरजेंसी है, कुछ पैसे की आवश्यकता है, ज़रा तुरंत मेरे इस अकाउंट में पैसे डाल दीजिए। जब इस पूरे केस को डेवलप किया गया तो इसमें चार लोगों के नाम अभी तक प्रकाश में आए हैं और कुछ इसमें वांछित भी हैं, जिसमें ये पाया गया कि ये एक पूरा गैंग है जो बरेली जनपद के थाना फतेहगंज पश्चिमी के ग्राम धंतिया में से ऑपरेट होता है और दिल्ली के इसमें कुछ विदेशी नागरिक शामिल हैं जो मूलतः नाइजीरियन रूप के हैं और ये साथ में मिल करके इस तरीके के फ्रॉड करते हैं। जो नाइजीरियन नेशनल्स हैं वो इंग्लिश में मैसेज भेजते हैं और जो गिरफ्तार कुछ अन्य व्यक्ति हैं जो भारतीय नागरिक हैं, बरेली के रहने वाले हैं, वो इनको अकाउंट प्रोवाइड करना, पैसे के ट्रांजैक्शन करना और पैसे को अकाउंट से निकाल करके नाइजीरियन व्यक्ति को सप्लाई करना ये इनका काम है। इसमें जब इनके डिवाइसेस की भी छानबीन की गई तो इसमें कई सारे भारतीय वीज़ा जो अवैध तरीके से बनाए गए हैं वो भी प्राप्त हुए हैं, जिसमें अपने आप को एक ब्रिटिश महिला की एक फ़ोटो लगा करके भारतीय वीज़ा जनरेट किया गया है। ये पूरा गैंग दो तीन तरीके से ऑपरेट करता है। पहला तो ये अधिकारियों के फ़ोटो लगा करके पैसे डिमांड करना, दूसरा आपसे महिला बन करके दोस्ती करना और दोस्ती के उपरांत फेसबुक पे या व्हाट्सएप पे मैसेज करना और फिर आपको ये दिखाना कि मैं आपसे मिलने भारत आ रही हूँ और मुझे कस्टम अधिकारियों ने रोक लिया है, पकड़ लिया है, कृपया मुझे कुछ पैसे सप्लाई कर दीजिए ताकि मैं इन कस्टम अधिकारियों को प्रोवाइड कर सकूँ और यहाँ से छूट सकूँ। अभी इसमें चार लोग गिरफ्तार हैं, परंतु इसमें अभी विवेचना चल रही है। इसमें दो तीन और व्यक्ति हैं जो अभी वांछित हैं, कुछ जनपद बरेली और कुछ दिल्ली।